Music's loud and I'm feeling alright. And slow motion, baby, it's just you and I. Yeah, the burn makes you feel so alive.
Hi everyone, मैं हूँ रेनू और आज आपका gokul kitchen में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं आपको बताने वाली हूँ, आज की जो वीडियो है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ
कि अगर आपको वन के जी में इतना बड़ा केक बनाना हो, मीन्स फ्लैट केक बनाना हो, तो आप कैसे बनाएंगे। तो ये मैं दस इंच का केक टिन लिया है, उसमें मैं बनाऊंगी। और इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो कप चॉकलेट प्रीमिक्स। आप ये वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। दो कप प्रीमिक्स लिया है मैंने दो सौ एम एल वाले कप से, और इसमें पानी जाएगा वन कप और वन एट कप। मैंने स्क्रीन पर पहले ही मेज़रमेंट लिख दिया है कि क्या चीज़ हमें कितनी यूज़ करनी है, तो आप पहले स्क्रीन पर ज़रूर देख लीजिए। तो ये देखिए मैंने एक कप पानी लिया, थोड़ा थोड़ा करके हमें पानी डालना है क्योंकि दो कप प्रीमिक्स लिया है तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, फिर मिक्स करेंगे। पानी अपने हिसाब से एडजस्ट करेंगे कि हमें बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है। फिर भी मैंने मेज़रमेंट एक सेट कर दिया है, आपको वन कप और वन एट कप ही पानी का यूज़ करना है और अच्छे से मिक्स करना है। मैं वीडियो को बिल्कुल भी कट नहीं करूँगी या फास्ट नहीं करूँगी ताकि आपको समझ में आए कि बैटर की हमें जो कंसिस्टेंसी है वो कैसी रखनी है। तो देखिए मैंने वन कप पूरा यूज़ कर लिया है और वन एट कप है तो थोड़ा सा पानी हम इसमें और ऐड करेंगे। और आप देखिएगा कि आपको जो बैटर है ना वो कैसी रखनी है, क्योंकि अगर आपने बैटर थिक रखा तो आपके जो केक का जो ऊपर का हिस्सा होता है ना, लेयर ऊपर की क्रैक आ जाएगी, फटी फटी बनेगी। और मैं आपको दिखाऊंगी कि बिल्कुल चिकना स्मूथ बनेगा, एक क्रैक आपको केक में नहीं दिखने वाला है। तो ये देखिए ऐसी हो गई है। अभी थोड़ा सा पानी इसमें और चाहिए क्योंकि ये अच्छे से बिल्कुल स्मूथ नहीं गिर रही है, तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड किया और इसमें मैं डाल दूँगी ऑयल। तो ऑयल डालना है टू टीस्पून, आप ज़रूर नाप कर ही इसमें डालिएगा, जो टीस्पून आता है ना आपको उससे डालना है। मुझे बनाते बनाते थोड़ा सा आइडिया हो गया इसलिए मैं ऐसे ही डाल देती हूँ, पर आप नाप कर ही डालिए टू टीस्पून और इसे डाल के अच्छे से मिक्स करना है। तो आप देख पा रहे होंगे कितनी शाइनी दिख रही है आपकी जो केक का बैटर आप रेडी कर रहे हैं वो। देखिए कितनी ग्लॉसी है, कितनी शाइनी, ऐसा लग रहा है हम लोग चॉकलेट ही मेल्ट कर रहे हैं, ऐसा दिख रहा है। तो बिल्कुल ऐसा बैटर आपको बनाकर रेडी करना है। और फिर हमें लेना है केक टिन। तो केक टिन देखिए मैंने दस इंच का केक टिन स्क्वायर वाला लिया है, अगर आप राउंड वाला बनाना चाहते हैं तो उसमें भी बना सकते हैं। तो इसे मैंने सिर्फ ऑयल से ग्रीस किया है, मैंने बटर पेपर नहीं लगाया है, कोई मैदा डस्ट नहीं किया है, नॉर्मली मैंने बनाया है। और ये इतना बड़ा केक टिन है और दो कप इसमें जो हमने प्रीमिक्स से बनाया है तो बहुत ही कम लग रहा है, लेकिन फिर भी बहुत ही माइंड ब्लोइंग बनकर रेडी हुआ था और ये क्रैक नहीं आया था। और हमने सोचा था कि इतने बड़ा केक टिन है, मैंने दस इंच का केक टिन है और सिर्फ दो कप हमने प्रीमिक्स से बनाया है। केक टिन काफ़ी बड़ा है गाइस, दस इंच मीन्स बहुत बड़ा हो गया केक के हिसाब से, बैटर के हिसाब से। तो इसे अच्छे से मैंने फैला लिया, टैप कर लिया और मैं इसे दो मिनट प्रीहीट किया है मैंने वन एटी डिग्री पर, और वन एटी डिग्री पर ही मैं इसे बेक भी करूँगी। पंद्रह मिनट बेक करना है क्योंकि मैंने पहले से प्रीहीट किया हुआ है और बैटर बहुत पतला हो गया है मीन्स केक टिन में जाने के बाद।
तो ये बहुत ही जल्दी बेक हो जाएगा, आपको पंद्रह मिनट ही लगेंगे। फिर भी आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा, उसके बाद ही आप इसे निकालिएगा और देख सकते हैं कि कितना चिकना बना है। एक क्रैक नहीं दिखेगा, जो हमने चेक किया है टूथपिक से बस वही होल आपको दिखाई देगा और क्रैक बिल्कुल भी नहीं बना है और एकदम स्मूथ बना है, चिकना बना है और बहुत आसान है। आपने एक एक स्टेप अगर फॉलो किया ना तो आपका भी ऐसे ही केक बनकर रेडी होगा, sponge ऐसे ही बनकर रेडी होगा। तो जब तक sponge ठंडा होगा तब तक हम उसकी जो गनाश हम ऊपर स्प्रेड करेंगे वो बना लेते हैं। तो ये देखिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम लिया है डार्क कंपाउंड और इसे मैं कट कर लूँगी, ऐसे आपको कट कर लेना है। और फिर मैं लूँगी अमूल का फ्रेश क्रीम, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं यूज़ कर सकते हैं। मैंने यही नॉर्मल वाली Whipping cream ही यूज़ की है और इसे मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है, बिल्कुल बॉयल कर लिया है और इसे मैं डाल दूँगी अपने चॉकलेट में। तो गाइज़ मैं फिर से यहाँ एक बार बता देना चाहती हूँ कि मैंने मेज़रमेंट इसमें बिल्कुल भी नहीं लिया है। आपको इतनी डालनी है कि आपकी चॉकलेट बिल्कुल डिप हो जानी चाहिए, डूब जानी चाहिए जो क्रीम हमने गर्म करके इसमें डाली है। और तुरंत एकदम मिनटों में फटाफट से हो जाता है, बन जाता है। आपको डबल बॉयलर और ये सब करने की बिल्कुल भी झंझट नहीं पालना है। ऐसे ही आपको फटाफट से बना कर रेडी कर लेना है और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो लम्स और गुठलियाँ रहे ना वो बिल्कुल नहीं होने चाहिए। आप चाहे तो अमूल के फ्रेश क्रीम से भी ये बना सकते हैं, नॉर्मल दूध से भी बना सकते हैं, पर तीनों के टेस्ट और तीनों के टेक्सचर में बहुत ही फ़र्क आएगा। तो ये देखिए मैंने जो Whipping cream फेंट कर रखी है, विप करके रखी है। अगर आपको परफेक्ट Whipping cream नहीं आती है बनानी तो मेरे चैनल पर वीडियो अपलोड है गाइस, माइंड ब्लोइंग वीडियो है, आपको ज़रूर देखना चाहिए। तो ये देखिए मैंने डाल दिया जो हमने गनाश बनाकर रेडी की थी वो, और ये डाल के अच्छे से मैं मिक्स करना है। तो देखिए मिक्स मैंने प्रॉपर किया है और ये कितना भी मैं लिक्विड डालूँगी ना, लेकिन क्रीम मेरी बिल्कुल स्टिफ ही रहेगी। और मैंने Whipping cream में भी कुछ भी ऐड नहीं किया है। तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिए जाकर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है कि परफेक्ट Whipping cream कैसे बनानी है। तो ये देखिए मैं इसे डिमोल्ड कर लेती हूँ और डिमोल्ड करना भी बहुत ईजी है। देखिए बिल्कुल भी मतलब कितने अच्छे से डिमोल्ड हो गया है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट स्पॉन्जी भी बना है। तो मैं ऊपर की लेयर ना एकदम सिर्फ नाइफ़ से हल्की हल्की से हटाऊंगी ऊपर वाली लेयर, क्योंकि हमने जो बेस बनाई है हमें सिर्फ दो लेयर ही इसे कट करना है। तो बस बहुत पतली सी ऊपर की लेयर आपको हटा देनी है क्योंकि वो चिपचिपाहट नहीं होनी चाहिए। तो देखिए मैंने नाइफ़ से इसे कट कर लिया है। कट करने टाइम का ना वीडियो शूट ही नहीं हो पाया, मोबाइल का कैमरा मैंने ऑन ही नहीं किया, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पा रही हूँ। आप बहुत ही सेफली आराम से उसे नाइफ़ से कट कर लीजिए। और फिर उसके ऊपर शुगर सिरप में मैंने सिर्फ पानी और चीनी का यूज़ किया है और Whipping cream लगा के हमें अच्छे से इसे फैला लेना है। तो वो नॉर्मली फैलाना है, रैंडमली कैसे भी आपको फैला लेना है, बस इतना ध्यान रखना है कि आपको ऊंचा नीचा नहीं करना, एक बराबर ही स्प्रेड करना है। तो देखिए ऐसे आप नाइफ़ से एक बराबर स्प्रेड कर लीजिए और फिर उसके ऊपर डाल देंगे हम Choco chis या फिर चॉको चॉकलेट सेविंग्स या फिर जो चॉकलेट गनाश बना कर रखी है वो आपको जो अच्छा लगे आप वो अंदर फिल कर सकते हैं, चाहे तो चेरी फिल कर सकते हैं।
जो भी, या फिर ओरियो क्रश करके डालिए, सब कुछ बहुत ही टेस्टी लगता है। चॉकलेट में ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से जाती हैं। फिर देखिए मैंने सेकंड लेयर भी रख दी है। तो गाइज़ अगर वीडियो आपको पसंद आएगी ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। और एक एक स्टेप को ना आप ध्यान से देखिएगा। अगर आप बिगनर्स हैं, आप केक बनाना सीखना चाहते हैं तो आप एक एक स्टेप को फॉलो करना है, ध्यान से देखना है, हर बात को ध्यान से सुनना भी है, क्योंकि जो जिन्हें केक बनाना आता है उनके लिए शायद ये वीडियो लगेगी कि लंबी है, बट जो बिगनर्स हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है, बहुत ही उनके काम आने वाली है। और इतना बड़ा केक है तो थोड़ा सा मुश्किल होता है, पर आप आराम से इसे धीरे धीरे बनाइए, कोई जल्दबाजी नहीं हमें, हम आराम से घर पे ही बना रहे हैं। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसे कर दिया है। अब हम साइड कवर करेंगे इसकी, तो थोड़ा थोड़ा क्रीम लगाना है और साइड को कवर करते जाना है। ये देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ आप बिल्कुल ऐसे ही कवर करते जाइए। और बहुत ही ईजिली, बहुत लोगों की ये प्रॉब्लम होती है ना, बहुत लोग ये पूछते भी हैं कि मैम हमारी क्रीम स्पॉन्ज जो बेस हमने बनाया उसमें चिपकती नहीं है। तो आप उसमें शुगर सिरप से ना बेस को अच्छे से स्पॉन्ज को सोक करिए और बहुत ही आराम से बहुत ही ईजी वे में लग जाता है क्रीम। तो ये देखिए मैं साइड में से क्लीन कर लेती हूँ। साइड में क्लीन करने के लिए मैंने लिया स्क्रैपर। अगर आपके पास ये स्क्रैपर नहीं है तो घर पे बने हुए डीआईवाई टूल्स भी आप यूज़ कर सकते हैं और वो कैसे बनेंगे इसके लिंक को डिस्क्रिप्शन में आप ज़रूर चेक कर लीजिए। तो ये देखिए साइड में ऐसे ही आपको कर लेनी है कवर, और साइड में करने के बाद उसी स्क्रैपर से हम ऊपर के हिस्से को भी क्लीन करेंगे। ये देखिए बहुत ज़्यादा हमें क्लीन नहीं करना है, मैं उसके ऊपर चॉकलेट गिराने वाली हूँ। तो अगर आप चाहें तो क्लीन करिए, थोड़ा बहुत क्लीन रहेगा तो ऊपर की जो सरफेस है वो बिल्कुल क्लीन दिखेगी, स्मूथ दिखेगी। नहीं तो अगर थोड़ा सा भी इधर उधर रहा तो फिर देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो ये देखिए ऐसे ऊपर जैसे मैं कर रही हूँ आप भी बिल्कुल ऐसे ही क्लीन कर लीजिए। अगर नाइफ़ से कर सकते हैं आप तो आप नाइफ़ से कर लीजिए, मैं स्क्रैपर से ही करती हूँ और बहुत ही ईजी वे में ये हो जाता है। तो देखिए मैंने साइड का क्लीन कर दिया है बिल्कुल। और अब इसके ऊपर जो हमने बनाई थी गनाश वो देखिए थिक है और वो थिक ही रखनी है आपको, बहुत पतली नहीं लगानी है क्योंकि बहुत पतली रहेगी तो फिर वो बेस दिखेगा और अच्छा नहीं लगेगा। ये बिल्कुल ऐसा लगेगा थिक वाली गनाश आपने लगाई और खाने में इसका टेस्ट माइंड ब्लोइंग आएगा गाइस, आप ऐसे ही ट्राई कीजिए। तो ये देखिए मैं साइड में चारों तरफ से ऐसे गिरा लेती हूँ, ये आप देख सकते हैं। और जो साइड में आपको थोड़ा थोड़ा वाइट हिस्सा दिख रहा होगा ना, वापस वही चॉकलेट हम स्प्रेड करके और बना लेंगे। तो ये देखिए मैं अपनी बालकनी में ही बनाती हूँ, मैंने ऊपर में थोड़ा सा आपको दिखा दिया है कि मैं अभी भी मैं बालकनी में ही बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने नोज़ल लिया है फोर्टी सिक्स नंबर का और इससे मैं अच्छे से डिज़ाइन बना लूँगी, आप देख सकते हैं। एकदम नॉर्मल से एकदम हल्का सा प्रेस करना है, आगे की तरफ खींचना है, फिर प्रेस करना है और आगे की तरफ खींचना है। बस यही करते हुए आपको पूरी डिज़ाइन बनाकर कवर करनी है और ये चोटी की जैसी बनती जाएगी और बहुत ही सुंदर लगेगी। और ये स्क्वायर वाले केक के ऊपर ना सच में बहुत ही प्यारा लग रहा था, बहुत ही सुंदर लग रहा था। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी।
तो ये देखिए मैंने साइड कवर कर लिया है और जैसे मैंने वो किया है ना वैसे ही मैं पूरी केक को कवर करने वाली हूँ। और जो साइड में खाली हिस्सा आपको नीचे दिख रहा होगा ना, इसे भी मैं खाली नहीं रखने वाली हूँ, इसे भी मैं पूरा कवर करूँगी और बहुत ही सुंदर वो भी बनकर रेडी होगा। उसके लिए मैंने ना ओरियो को क्रश किया हुआ है, मैं पहले ही आपको बता देती हूँ जब तक ये डिज़ाइन बन रही है तब तक, और फिर ओरियो को क्रश करके और साइड में मैं इसके लगाने वाली हूँ। तो गाइज़ अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है ना तो फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ताकि मेरी वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप बेझिझक मुझसे बात कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। तो ये देखिए आपकी डिज़ाइन हो गई है रेडी, और कैसा लग रहा है आप मुझे ज़रूर बताइएगा। अब मैं नीचे की साइड में भी इसी से कर लूँगी, नॉर्मल एक एक बनाने वाली हूँ मैं। ये देखिए।
Music's loud and I'm feeling alright. And slow motion, baby, it's just you and I. Yeah, the burn makes you feel so alive. And we live in the moment, so you live tonight. We're here now, let's party together.
ये देखिए आपकी केक हो गई है रेडी। ऊपर का हिस्सा मैंने रेडी कर दिया है। अब मैं साइड में भी आप देख सकते हैं मैंने उसी फोर्टी सिक्स नंबर वाले नोजल से ही वैसे ही नॉर्मल वाली डिज़ाइन मैंने बना दी है, ड्रॉ कर दी है। और अब मैं देखिए ओरियो बिस्किट को क्रश करके मैंने चारों तरफ बीच में लगा दिया है और आपकी केक बन गई है, पूरी तरह से रेडी हो गई है। और आपको कैसी लग रही है आप बीच में नाम लिख सकते हैं या कुछ भी जो भी डिज़ाइंस फ्लावर वगैरह बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं, पर मुझे ऐसे नॉर्मल ही बनानी थी। ये देखिए कैसी लग रही है, मैंने इसमें नाम भी लिख दिया है बीच में और हार्ट एक लगा दिया है। तो गाइस वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बहुत कुछ सीखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, bye bye, thank you.